Hello friends, welcome back to my YouTube channel First Drive. In this video I am going to discuss about the all new Hyundai Verna. So Hyundai ने recently Verna का next generation launch किया है। इस वीडियो में मैं hyundai verna के engine options के बारे में डिस्कस करूंगा। सो, जैसे आप देख सकते हैं hyundai verna अभी दो पेट्रोल engine options के साथ अवेलेबल है। डीजल इंजन इन्होंने डिसकंटिन्यू कर दिया है। आपको दो पेट्रोल engine options मिलेंगे। आप देख सकते हैं दोनों ही पेट्रोल इंजन सेम कैपेसिटी के हैं, that is 1.5 litre. सो आप सोचेंगे ये डिफरेंस क्यों, अगर सेम इंजन कैपेसिटी है सो दो अलग इंजन्स कैसे है। सो एक है 1.5 litre M P I petrol, that's naturally aspirated petrol. In normal terms जो नॉर्मल इंजन्स अभी तक बहुत सारी गाड़ियों में आ रहे थे वो है। सेकेंड वाला है 1.5 लीटर टर्बोचार्ज्ड। सो टर्बोचार्ज्ड में क्या होता है, इंजन के साथ एक टर्बाइन अटैच्ड होती है जो इंजन को एक्स्ट्रा एयर सप्लाई करती है, जिससे कंबशन बेटर होता है एंड ज़्यादा पावर एंड टॉर्क प्रोड्यूस होता है। सो, हम दोनों इंजन के बारे में बात करते हैं। सो फर्स्ट हम लोग M P I petrol engine के बारे में बात करते हैं जो कि 1.5 लीटर नॉर्मल पेट्रोल इंजन हम जिसको बोल सकते हैं। सो, वो प्रोड्यूस करता है आपका 115 P S of power and 143 newton metre of torque. ये engine options आपको 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ एंड, uh, सी वी टी के साथ मिलता है। यहाँ पे इन्होंने इंटेलिजेंट वेरिएबल ट्रांसमिशन लिखा है, बट इसमें सी वी टी का ऑप्शन आता है, that is the same thing. अब दूसरे इंजन जो है 1.5 लीटर टर्बो चार्ज, ये ज़्यादा पावर टॉर्क प्रोड्यूस करता है। ये आपको प्रोड्यूस करता है 160 P S of power and, uh, 253 newton metre of torque. ये आपको 6 speed manual transmission and 7 speed D C T के साथ आता है, that is dual clutch transmission. अब अगर आप कंफ्यूज हैं कि आप इनमें से कौन से engine options के साथ जाना चाहेंगे, सो फर्स्ट मैं थोड़ा आपको ये बता दूं कि ऑब्वियसली 1.5 लीटर टर्बोचार्ज्ड इंजन जो है वो एक्सपेंसिव होगा, उसका जो भी वेरिएंट होगा या वो जिस भी मॉडल में आएगा वो एक्सपेंसिव होगा compare to 1.5 litre normal petrol engine. So अगर आपकी मोस्टली सिटी रनिंग है, आप हाईवेज पे कम जाते हैं या फिर आपकी कार शॉफर ड्रिवन है, सो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप 1.5 लीटर नॉर्मल पेट्रोल इंजन के साथ जाएं, that is 1.5 litre M P I. But अगर आप खुद ड्राइव करना पसंद करते हैं, आप गाड़ी, अ, हाईवेज पे ज़्यादा ले जाते हैं या आपको गाड़ी में ज़्यादा पावर टॉर्क चाहिए, आपको वो पसंद है, सो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप 1.5 लीटर टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन के साथ जा सकते हैं। सो इस वीडियो में हम इस बात को सिर्फ इंजन तक ही लिमिट रखते हैं, बाकी सेफ्टी फीचर्स एंड एवरीथिंग के लिए मैं एक दूसरी वीडियो बनाऊंगा। Thank you.